हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 7 अक्टूबर 2021 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर आपको चैनल मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। फ्रंट पेज पे दो तीन न्यूज़ जो है इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो पहली न्यूज़ है वो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिकमेंडेशन करी है पहली एंटी मलेरियल वैक्सीन को। इससे पहले अगर आपको याद हो मलेरिया की कोई ऐसी ऐसी वैक्सीन नहीं जिसको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दिया हो। डब्ल्यू एच ओ ने ये वैक्सीन को अप्रूवल दिया है और ये सबसे पहले कहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन करी जाएगी? सब सहारा अफ्रीका में। अब सब सहारा क्या होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इन बच्चों को सबसे पहले मिलेगी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दुनिया की पहली एंटी मलेरियल वैक्सीन को अप्रूवल दिया है और इसको लेकर ये बोला है कि एक तरीके से मैन और मस्कीटो के बीच में जो वॉर चल रहा था, एक बैटल चल रहा था, वो ख़त्म हो सकता है, एक टर्निंग पॉइंट की तरह। डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बोला ये एक लॉन्ग अवेटेड मलेरिया वैक्सीन होगी, खासकर बच्चों के लिए, और ये ब्रेक थ्रू है साइंस के लिए, चाइल्ड हेल्थ और मलेरियल कंट्रोल के लिए। मलेरिया को अगर आपको याद हो, मलेरिया का एक रीजन है, क्यों, किसकी वजह से होता है? पैरासाइट प्लाज्मोडियम की वजह से जो है वो मलेरिया होता है, जिसकी वजह से बड़ी संख्या में लोगों की डेथ होती है। इस वैक्सीन का नाम दिया गया है R T S S slash A S zero one, R T S S भी आप बोल सकते हैं। और ये सबसे पहले इम्प्लीमेंटेशन करी जाएगी सब सहारा अफ्रीकन रीजन के अंदर। अगर आप अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को ऑब्जर्व करेंगे, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का अगर आप देखेंगे जो बिल्कुल ड्राई लैंड आपको दिखाई दे रहा है, जो बिल्कुल आ, मिट्टी जैसे कलर का आपको नज़र आएगा, यहाँ पर ये जितनी कंट्रीज है ये सहा, सब सहारा रीजन्स के अंदर आती है, जैसे वेस्टर्न सहारा से लेकर मॉरिटानिया, यहाँ पर एक कंट्री आपको नज़र आएगी, इसका जो कुछ पार्ट है, सेनेगल का कुछ पार्ट इसमें नज़र आता है। इसके अलावा माली है, मॉरिटानिया जो मेन मेन, अल्जीरिया, मोरक्को, इसके अलावा Tunisia, Libya, Niger, Niger, Nigeria का थोड़ा सा part, Burkina Faso, Chad, Egypt, Sudan और थोड़ा सा इरिटेरिया, थोड़ा सा नहीं पूरा इरिटेरिया इसके अंदर आता है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, चाहे वो साहिल रीजन वाला ये पार्ट हो, इसके अलावा चाहे इथोपिया इरिटोरिया के बीच में इश्यूज हो, इथोपिया में जो टिग्रे रीजन है इसको लेकर हो, अलग अलग वजह से पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट न्यूज़ में हो सकता है। UPSC पुलिस में जो ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन होते हैं उसके बारे में सवाल आप लोगों से पूछे जाए। इसके बाद यहाँ पर एक, एक और इन्फॉर्मेशन जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है और इंडिया एंड यूएसए के बायलेटरल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। एक न्यूज़ आपने ज़रूर सुनी होगी कि S four hundred missile system हम लोग परचेज कर रहे हैं रशिया से। इसी चीज़ को लेकर यूएस नाराज़ है और यूएस ये बोल रहा है कि यूएस का जो लॉ है, यूएस का जो कानून है काटसा एक्ट, इसमें countering adversary through sanction act, अगर कोई कंट्री अमेरिका के साथ रिलेशन अच्छे हैं, अगर वो ईरान से रशिया से या नॉर्थ कोरिया से इस तरह की डील करती, खासकर DEFENCE डील, उनके ऊपर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, भारत के ऊपर कुछ इकोनॉमिक सैंक्शन लगाए जा सकते हैं। इसी चीज़ को लेकर American deputy secretary of state जो है वो भारत के अंदर आई हुई है, वेंडी शेरमैन। इन्होंने बोला कि एक तो ये भारत और अमेरिका की जो पार्टनरशिप है वो इनडिस्पेंसेबल है, यानी दोनों एक दूसरे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरा, इस डील को लेकर कंसर्न जताया कि ये डेंजरस डील है और ये भी उम्मीद की कि दोनों पक्ष जो है भारत और अमेरिका इस चीज़ को सॉर्ट आउट करेंगे, इसको लेकर कंसर्न उन्होंने जताया। इसके अलावा उन्होंने एनएसए अजीत डोभाल साहब से और हमारे external affair minister S Jaishankar साहब से बातचीत करी इस चीज़ को लेकर, S four hundred missile system को लेकर। इसके अलावा फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला साहब से भी, हर्षवर्धन श्रृंगला साहब से भी डिस्कशन किया। रिसेंटली अगर आपको याद हो, इंडियन एयर फोर्स के जो चीफ है air chief marshal V R Chaudhari साहब ने कंफर्म किया था कि 5.43 बिलियन डॉलर की एस फोर हंड्रेड सिस्टम डील, एक DEFENCE सिस्टम डील है, वो हम लोग जो है परचेज कर रहे हैं और वो ऑन द ट्रैक है। 2018 के अंदर साइन करी गई थी। पहली रेजिमेंट जो है इसकी इसी साल के अंदर एक्सपेक्ट की जा रही है, एंड ऑफ दिसंबर 2021। और इसके अलावा ये भी बताया था कि जो S four hundred DEFENCE system है ये जो बेसिकली एक स्क्वाड्रन होते हैं उनका या फाइटर जेट्स का रिप्लेसमेंट नहीं होते, यानी कोई भी ग्राउंड से अगर कोई सिस्टम काम कर रहा है वो फाइटर जेट्स को रिप्लेस नहीं कर सकता, वो हेल्पफुल हो सकता है या उसका एक तरीके से पार्टनर की तरह काम कर सकता है। इसके बाद इसके जस्ट नीचे एक न्यूज़ है, आपने देखा होगा मेडिसिन, फिजियोलॉजी या फिजियोलॉजी, उसके बाद फिजिक्स और बाद में केमिस्ट्री के नोबेल प्राइज़ को अनाउंस कर दिया गया। केमिस्ट्री का जो नोबेल प्राइज़ दिया गया है वो है कैटालिस्ट के ऊपर काम करने को लेकर दिया गया। दो पर्सनैलिटी है, जर्मनी के बेंजामिन लिस्ट और यूएस बेस्ड डेविड मैकमिलन जो है, इनको ये अवार्ड दिया गया है नोबेल नोबेल केमिस्ट्री प्राइज़। और क्यों दिया गया? इन्होंने बेसिकली एक टूल डेवलप किया है जो कि मॉलिक्यूल को बिल्ड करेगा और ये मदद करेगा केमिस्ट्री को और ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाने को लेकर, राइट। इस टूल का यूज़ किया जा सकता है केमिकल रिएक्शन को कंट्रोल करने को लेकर और आने वाले टाइम में ड्रग्स के रिसर्च यानी जो दवाइयों के ऊपर जो रिसर्च होगा उसमें एक बड़ा इम्पैक्ट ये ला सकते हैं। आपको याद होगा फिजिक्स इससे पहले और मेडिसिन, इनके अवार्ड भी अनाउंसमेंट कर दिए गए। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के, फिजिक्स और मेडिसिन के अवार्ड किन किन पर्सनालिटीज़ को दिए गए और किन फील्ड में या उनकी किन डिस्कवरीज को लेकर दिए गए हैं 2021 के, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद हम चलेंगे Editorial पार्ट पर। यस, पेज नंबर 6 Editorial पार्ट है। पेज नंबर 6 पे दो Editorial हमें डिस्कशन करने हैं और पेज नंबर 7 पे एक Editorial डिस्कशन करने। मैं आपको पहले ब्रीफ में बता दूं कि कौन-कौन से Editorial हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिकग्नाइजिंग अल्ट्रुइज्म का मतलब होता है कि, अ, किसी के परोपकार को एक तरीके से आइडेंटिफाई करना। ये basically road safety, road accident और गुड समारिटन्स को लेकर ministry of road transport and highway का जो इनिशिएटिव है कि उनकी एक पहचान की जाए। गुड समारिटन्स का मतलब क्या है, जैसे रोड पर कोई एक्सीडेंट होता है उसकी मदद करने वाले गुड समारिटन्स बोले जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर सेंसिंग हीट, यानी मैंने बताया था कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन के जो अवार्ड दिए गए हैं उनको The Hindu डिटेल में एनालिसिस करता है। तो सेंसिंग हीट ये आर्टिकल बेसिकली, अ, मेडिसिन के फील्ड में जो अवार्ड दिया गया है उसको ही एनालिसिस करता है। इसके बाद एक और Editorial जो है पेज नंबर 7 पे है, मल्टीलेटरलिज्म यानी बहुपक्षीय ग्रुप, ग्रुप जो होते हैं, या ट्रेड मल्टीलेटरलिज्म या डब्ल्यू टी ओ को लेकर ये टारगेट करता है कि इस तरह के ग्रुप जो है वो रिस्क में है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे रिकग्नाइजिंग अल्ट्रुइज्म, यानी किसी के परोपकार, पर उपकार का मतलब दूसरे के उपकार को आइडेंटिफाई करना, राइट। गुड समारिटन हेल्प कर सकते हैं रोड को, एक्सीडेंट्स को रिड्यूस करने में। इसके अलावा हमें रोड की सेफ्टी को लेकर भी बहुत सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है। ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की थीम है। तो ministry of road transport and highway ने एक तरीके से अवार्ड अनाउंसमेंट करें गुड समारिटन्स के लिए, जो दूसरे लोगों के या जो, अ, रोड एक्सीडेंट में विक्टिम्स होते हैं उनकी मदद करते हैं कैश प्राइज के साथ। और ये डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पूरी दुनिया में देखेंगे तो हम लोग, अ, थर्ड नंबर पर आते हैं 20 नेशन में, जहाँ पर हाईएस्ट नंबर ऑफ एक्सीडेंट होते हैं। लेकिन इसमें एक और ख़राब मैट्रिक्स में देखिए, यूएस और जापान में भारत से ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं, लेकिन अगर आप, अ, उनमें डेथ रेट को कंपेयर करेंगे या कॉजुलिटीज़ को कंपेयर करेंगे या फेटलिटीज़ को कंपेयर करेंगे तो भारत कहीं ज़्यादा, भारत से ज़्यादा एक्सीडेंट इन कंट्रीज़ में होते हैं, लेकिन भारत से कम फेटलिटीज़ आपको देखने को मिलेगी। ये उनका एक इंफ्रास्ट्रक्चर को मान लीजिए या रोड्स के डिज़ाइन को मान लीजिए, स्टैंडर्ड्स को मान लीजिए, या एक पॉलिसीज़ हो सकती है वो ज़्यादा हमसे बेटर होगी, इसलिए हम ये नहीं कर पा रहे। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन का टाइम था 2020, उस दौरान भी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये बोलता है कि 1,33,715 लाइफ जो है वो एक्सीडेंट की वजह से गई है, और उसमें बड़ी संख्या में 1,20,716 लोगों की डेथ हुई है रोड एक्सीडेंट्स की वजह से, राइट। या, आ, कुछ ना कुछ, चाहे वो ड्राइवर्स की गलती हो या किसी की भी रोड एक्सीडेंट की वजह से इसमें हुआ है। लेकिन under the motor vehicle law, motor vehicle law को के अंदर गुड समारिटन के वॉलंटरली वो मदद करता है, खासकर जो एक्सीडेंट विक्टिम है, तो उस, अ, पहले वो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता है कि उसको पेमेंट मिलेगी या रिवार्ड मिलेगी। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि लीगल ऑब्लिगेशन लगाई दी जाते हैं कि कई लोग इसलिए मदद नहीं करते कि शायद कानूनी पेंच में हम लोग फंस जाएं। तो अब ये क्लेरिफिकेशन दे दिया गया कि कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं होगी, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा और कोई इन्वेस्टिगेशन में उसका एंट्री नहीं होगी, कोई इन्वेस्टिगेशन में पार्ट नहीं करेगा। इनके अलावा उसका मेन थीम क्या है कि वो व्यक्ति मदद करता है तो उसको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बल्कि उसको सपोर्ट मिलना चाहिए, है ना।
इसके अलावा यहाँ पर ज़रूरी क्या है कि अगर हम पुलिस फोर्सेज को, हॉस्पिटल को सेंसिटाइज करते, कई बार होता है कि हॉस्पिटल जो एडमिट करने से मना कर देते हैं कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन इसमें होगी, तो वो सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, सेंसिटिव होना चाहिए, चाहे वो हॉस्पिटल्स हो या पुलिस पर्सनल हो। इनके अलावा कई बार जो मदद करता है उसी को हैरेसमेंट जैसी चीज़ें देखने को मिलती है, लीगल कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलते हैं, अब वो नहीं होगा, इसको लेकर क्लेरिफिकेशन दिया गया है। इसके अलावा इस तरह की इमीडिएट असिस्टेंट जो है ये मदद करेंगे, पाँच हज़ार रुपये उसको मिलेंगे रिकग्निशन में। अगर दस ऐसे गुड समारिटन जिन्होंने अच्छा काम किया उनको एक एक लाख रुपये यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री की तरफ से दिए जाएंगे। अब ये चीज़ें हैं उसको रिलीफ को लेकर, क्या हम रोड एक्सीडेंट को कम कर सकते हैं, उसको लेकर हम क्या कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि भारत की जो मोर्टेलिटी रेट है या जो डेथ रेट है रोड एक्सीडेंट्स की वजह से, उसको कम करने के लिए कई चीज़ें चाहिए। पहला साइंटिफिक रोड डिज़ाइन चाहिए, जिसके, जिसको स्टैंडर्ड यानी एक अच्छे क्वालिटी का स्टैंडर्ड चाहिए। रोड का डिज़ाइन इस तरीके से होना चाहिए जिसमें जो हम लोग सिक्योर कर पाएँ। अगर कभी भी आप नेशनल हाईवे के पास हैं, गांव के रोड तो छोड़ दीजिए, नेशनल हाईवे अगर आप किसी पे जाएंगे उसमें जस्ट एक बार नीचे बैठकर ऐसे फ्लैट देखना कि रोड कितना फ्लैट है वो, आ, क्योंकि रोड में अभी भी एक स्विंग देखने को मिलेगा। इसलिए कई बार बोलते हैं कि जो इन हाईवेज होते हैं इन पर प्लेन लैंड क्यों नहीं पॉसिबल है, क्योंकि ये आ, सर इनका सरफेस जो है वो बिल्कुल फ्लैट नहीं है, और फ्लैट सरफेस नहीं होगा तो एयरप्लेन जो है वो क्रैश कर जाएगा। इसीलिए अगर मान लेते हैं इमरजेंसी को लैंडिंग करवानी पड़ी तो थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है इस तरह के रोड्स में। इसके अलावा नेशनल रोड सेफ्टी बोर्ड को अनाउंसमेंट किया गया था, जिसका मेन मकसद ये है कि स्टैंडर्ड को फॉर्मुलेट करना, सेफ्टी को लेकर काम करना, ट्रॉमा मैनेजमेंट, बिल्डिंग कैपेसिटी, चाहे ट्रैफिक पुलिस हो या इन्वेस्टिगेशन हो या साइंटिफिक फुटिंग हो, उन सबको लेकर ये इम्प्लीमेंटेशन करेगा। 2015 में यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर साहब ने बोला था चंबल के अंदर डेकोत जो है वो इनका बेनिफिट उठा सकते हैं। मान लेते कि अगर एक रोड एक्सीडेंट होता है पर्टिकुलर इस तरह के एरियाज़ के अंदर, तो वहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ है। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, गुड समारिटन्स के मदद से डिस्ट्रिक्ट कमेटी को कंसिडरेशन करना, पुलिस, हॉस्पिटल और आर टी ओज़ की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी को रिकॉग्नाइज करना। इनके अलावा इसमें उनको कैश अवार्ड देना जो अच्छा लोग अच्छे काम करते हैं या किसी तरीके से एक्सीडेंट में हुए जिनको उन विक्टिम्स को हॉस्पिटल तक पहुंचाते हैं उन लोगों को, और उनमें कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर कोई इंसान मदद कर रहा है उसी को कोर्ट के चक्कर काटने पड़ रहे हैं, वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए। सेकंड आर्टिकल है सेंसिंग हीट करके। अगर आपको ध्यान हो नोबेल प्राइज़ जो फिजियोलॉजी और मेडिसिन का इस बार दिया गया है, ये बेसिकली सेंसिंग को लेकर या जो हमारी सेंसिंग को लेकर कैसे हमारी बॉडी रिएक्ट करती है या हमारे और प्रिसेप्टर काम करते हैं, प्रिसेप्टर का मतलब भी सेंस ही होता है, कैसे काम करते हैं उसको लेकर ये अवार्ड दिया गया है। Genetic mutation in cellular mechanism टेम्परेचर, पेन और सेंसेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इसको माना जाता है। इस बार का जो नोबेल प्राइज़ दिया गया फिजियोलॉजी और मेडिसिन का, ये दिया गया डेविड जूलियस को और एडम पेटापाउटेन को, जो कि University of California San Francisco और Scripps Research in La Jolla California के अंदर ये काम करते हैं, रिसर्चर है दोनों के दोनों। ये क्या रिकॉग्नाइज किया इन्होंने, क्या इन्होंने बेसिक काम किया जिसकी वजह से नोबेल प्राइज़ दिया गया इनको मेडिसिन या फिजियोलॉजी के अंदर। इन्होंने आइडेंटिफाई करा एक ऐसा जीन को और अंडरस्टैंडिंग करने को लेकर एक ऐसा मैकेनिज्म जिसमें हमारी बॉडी जो है किस तरीके से टेम्परेचर और प्रेशर को परसीव करती है या कैसे सेंस करती है, हमारी बॉडी कैसे सेंस करती है, फील कैसे करती है, कोई टेम्परेचर कितना है, बॉडी पर प्रेशर कितना है, और हमारी इसी एबिलिटी में जो टच और टेम्परेचर की है ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार खासकर नोक्शियस टेम्परेचर, नोक्शियस का मतलब होता है विनाशकारी टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव में ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे सर्वाइवल को लेकर। ये डिटरमाइन करता है कि कैसे हमारी बॉडी रिएक्ट करेगी इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव में, क्रोनिक पेन के पर्सपेक्टिव में। ये एक इंपॉर्टेंट इनका रिसर्च था, ठीक है। अगर आप देखेंगे डॉक्टर जूलियस ने यूटिलाइज़ किया है कैप्सिकिन, यानी जो एक की इंग्रेडिएंट होता है हॉट चिली पेपर्स के अंदर, उसके अकॉर्डिंग कैसे हमारी सेंसर जो है खासकर नर्व एंडिंग्स के या स्किन के वो कैसे काम करते हैं उसको लेकर, जैसे हीट जो रिसेप्टर्स होते हैं एक्टिवेट होते हैं अबव फोर्टी डिग्री सेल्सियस के, राइट। और इसी को माना जाता है कि ये साइकोफिजिकल थ्रेशोल्ड है थर्मल पेन की। 2002 के अंदर इसको लेकर यानी हीट सेंसर को आइडेंटिफाई किया गया था, डिस्कवर किया गया था, दो लॉरेट्स को इसको लेकर अवार्ड्स मिला था बाद में। <clears throat> इसके अलावा इंडिपेंडेंटली मेथनॉल डिस्कवर की गई थी, receptor discover the receptor that senses cold temperature. Methanol किसके पर्सपेक्टिव में? कोल्ड टेम्परेचर को सेंस करने के पर्सपेक्टिव में ये दी गई थी। इसके अलावा कोल्ड या वार्म टेम्परेचर के बीच में जो डिस्क्रिप्शन है या इसमें जो अलग आपको देखने को मिलेगा, इसके पीछे हो सकता है कि एक पॉसिबल रीजन हो कि activism of warmth sensing nerve fibre और कोल्ड सेंसिंग नर्व फाइबर्स के बीच में जो एक तरीके से डिफ्रेंशिएट होगा उसको लेकर हो सकता है। इनके अलावा ये भी पॉसिबिलिटी है कि प्रेशर सेंसिटिव सेल्स, जिसको लेकर डॉक्टर पटापाउटेन ने डिस्कवर किया है novel class of mechanical senses. इसका मतलब क्या है कि ये बेसिकली हमारी स्किन कैसे प्रेशर के प्रति रिएक्ट करती है, हमारे इंटरनल ऑर्गन यानी हमारी बॉडी के जो पार्ट्स हैं वो कैसे टच और प्रो परसेप्शंस को लेकर काम करती है, हमारी एबिलिटी जो फील करती है मूवमेंट को, हमारी बॉडी की जो बॉडी पार्ट्स है मूवमेंट को जो फील करते हैं, उन सारी चीज़ों को लेकर ये अवार्ड दिया गया है। ये अवार्ड अपने आप में विशेष महत्व रखता है। क्यों? क्योंकि एक तो ये एक ऐसा मैकेनिज्म सेट किया गया है, मैकेनिज्म को लेकर काम किया गया जिसमें टेम्परेचर, पेन, टच और प्रेशर को सेंसेशन कर सके, हम लोग फील कर सकें।
इस तरह की डिस्कवरी ऑफ पेन रिसेप्टर का मेन क्या बेनिफिट होने वाला है? फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है या जो दवाइयाँ बनाती है उन कंपनीज के लिए एक अट्रैक्शन का काम करेगा कि वो पर्टिकुलर टारगेट कर पाए कि किस फील्ड में जो है दवाई उनको बनानी है और उस दवाई का असर कहाँ पर होगा। अगर हमें अंडरस्टैंडिंग होगी कि सेंसिंग टेक्निक जो है, सेंसिंग जो आ, कैसे काम करती है बॉडी के अंदर, उसके बेसिस पर ये दवाई बना सकते हैं। इनके अलावा इसमें और ज़्यादा variety of physiological process possible है कई सारे डिजीज़ के ट्रीटमेंट को लेकर। लेकिन इसमें एक चीज़ जो हम सबको नहीं पता, इन सबसे एक उन कंट्रीज़ में जो वार एंड टोर्न है, यानी बड़ी संख्या में जो रिफ्यूजीज़ का योगदान को भी आइडेंटिफाई करता है कि रिफ्यूजीज़ जो है सिविल वार जिन कंट्री में चल रहे होते हैं उनसे वो एक सेफ कंट्री के अंदर जाते हैं और उसके बाद वो अपना आ, काम करते हैं साइंस के फील्ड में। जैसे अगर यहाँ पर आप देखें डॉक्टर पेटापाउटन के पर्सपेक्टिव में आर्मेनियन ओरिजिन के थे, बाद में ये लेबनान में गए, उसमें सिविल वार हुआ और उसके बाद 1986 में यूएस के अंदर ही गए थे। वहाँ पर इनको बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी कि साइंस क्या है, राइट। लेकिन साइंस में इनको इंटरेस्ट हुआ और उसके बाद इस तरह की डिस्कवरीज हुई। इवन नोबेल प्राइज़ दिया गया इनको मेडिसिन के अंदर, इनका जो एरिया था या जो इन्होंने काम किया सेंसिंग को लेकर, ये एक इंपॉर्टेंट आइडेंटिफिकेशन भी करता है कि रिफ्यूजीज़ का भी इंपॉर्टेंट रोल है रहा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट को लेकर, और उसको आइडेंटिफिकेशन दिया है नोबेल प्राइज़ कमेटी ने, राइट। इसके बाद थर्ड Editorial जो हम कवर करेंगे वो है ट्रेड मल्टीलेटरलिज्म एट रिस्क करके आर्टिकल दिया गया है। ये आर्टिकल बात करता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो फेस कर रहा है कि या ये ख़त्म हो जाएगा, ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस फेस कर रहा है, इसको लेकर ही आर्टिकल है। अगले महीने जिनेवा के अंदर एक मीटिंग होने वाली डब्ल्यूटीओ की मिनिस्ट्रियल मीटिंग, जो कि मानी जाती है कि सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग है। 1995 में ये ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट किया गया था। न्यू लिबरलिज्म उस टाइम दुनिया में भर को देखने को मिलता है, न्यू उदारवाद जिसको बोलते हैं। हालांकि कई लोग इसको चैलेंज भी करते हैं, इवन जैसे अमेरिका जो है इसको चैलेंज करता है कि वो उसके इंटरेस्ट को जो है वो सही साबित नहीं कर पाया। इवन यूएस के प्रेसिडेंट जो है जो बाइडन, वो सेम पॉलिसी फॉलो करते हैं जो डोनाल्ड ट्रंप प्रैक्टिस करते थे। और यहाँ पर देखने को मिला कि यूनाइटेड स्टेट की जो पॉलिसी है डब्ल्यूटीओ को लेकर, ये काफ़ी सरप्राइजिंग भी है और एक तरीके से प्रॉपर फंक्शन ही नहीं करने दे रही। कैसे? डब्ल्यूटीओ के अंदर अपीलेट बॉडी बहुत इंपॉर्टेंट है। अपीलेट बॉडी बेसिकली डब्ल्यूटीओ के जो डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म है उसको लेकर काम करती है। इसमें एक परमानेंट बॉडी होती है, सात मेंबर होते हैं। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं दिसंबर 2019 से इसने काम करना ही बंद कर दिया। काम कैसे करेगी जब वैकेंसीज नहीं होगी, ठीक है, और वैकेंसी फिल नहीं होने दे रहा है, यूएसए बार बार वीटो कर रहा है, सैंक्शन, इसमें कोई सोल्यूशन जो है नज़र नहीं आता। यूरोपियन यूनियन ने एक अलग तरीके से एस्टेब्लिशमेंट को लेकर बॉडी बना कहा कि एक अल्टरनेट होना चाहिए, बट उसको लेकर भी यूएसए एग्री नहीं है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से Number of cases 20 cases जो इंक्रीज हो चुके हैं। अब आपको लगेगा कि बीसी केस है, लेकिन यहाँ पर मेजर केसेज होते हैं, वो अगर इतने बड़े लेवल पर इंक्रीज हो रहे हैं तो इसका अपने आप में इस बॉडी की एग्जिस्टेंस की क्या वैल्यू है। कई बार इवन इंडिया से भी सवाल पूछा जाता है, डिबेट होता है भारत में भी, क्या भारत को डब्ल्यूटीओ का मेंबर बना रहना चाहिए या भारत को डब्ल्यूटीओ की मेंबरशिप से रेजिग्नेशन दे देना चाहिए। इसके अलावा और क्या चैलेंज है, इन्होंने चार चैलेंज के बारे में मेंशन करे। पहला तो फूड सिक्योरिटी को लेकर, यानी जो फूड स्टॉकिंग होता है, पब्लिक स्टॉक होल्डिंग। जैसे अगर आप देखें भारत के अंदर भी जो एफसीआई के गोदाम्स होते हैं जहाँ पर हम लोग फूड स्टॉक करते हैं, या एमएसपी के बेसिस पर जो सरकार प्रोक्योरमेंट करती है अनाज की, जैसे गेहूँ चावल, उसको फिर स्टोर में रखते बाद में ये हम लोग जो है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट करते हैं राशन कार्ड, राशन शॉप्स पर। इसी कॉन्टेक्स्ट में इसको लेकर भी क्या फूड ग्रेन को प्रोक्योरमेंट कर सकते हैं और क्या डब्ल्यूटीओ के रूल के अकॉर्डिंग प्रोक्योरमेंट, स्टॉकिंग और जो डिस्ट्रीब्यूट फूड होता है, ये क्या एक ख़राब प्रैक्टिस के अंदर काउंट की जाएगी, जिसको वो बोलते हैं यहाँ पर ट्रेड डिस्टॉर्टिंग, यानी एक तरीके से ख़राब ट्रेड प्रैक्टिस के अंदर काउंट करना। और क्या इस पर जो लिमिटेशन लगेगी, डेफिनेटली अगर भारत के पर्सपेक्टिव में देखेंगे तो ये हम लोग लिमिट जो है वो क्रॉस कर रहे हैं, बट ये मैकेनिज्म को लेकर ये 2015 का जो नैरोबी मिनिस्ट्रियल मीटिंग का एक मैंडेट है उसको लेकर क्लेरिफिकेशन होना चाहिए और इसमें और ज़्यादा एक तरीके से बोल सकते हैं कि क्लैरिटी होनी चाहिए, ताकि क्योंकि बड़े संख्या में, भारत की बात नहीं है, बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर इंपॉर्टेंट है कि सरकार द्वारा गरीब लोगों को मदद की जाए, सब्सिडाइज प्राइस पे उनको फूड अवेलेबल करवाया जाए ताकि काउंटर किया जा सके हंगर जैसी प्रॉब्लम को, राइट। तो ये तो इंपॉर्टेंट है और इसको ट्रेड डिस्टॉर्टिंग की तरह काउंट नहीं किया जाए, ये यहाँ पर बात की गई। सेकंड जो बड़ा इशू इस टाइम पे डब्ल्यूटीओ मेंबर कंट्रीज़ में इस बात को लेकर डिसएग्री है कि ट्रिप्स को लेकर, यानी trade related aspect of intellectual property right, IPR को लेकर ये नहीं चाहते कि इसमें कुछ छूट मिले। भारत और अफ्रीका ने एक एप्लीकेशन दी थी कि भाई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को कुछ समय के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन मेडिकल प्रोडक्ट की एक्सेसिबिलिटी इंक्रीज करते हैं। मान लेते हैं कि अगर किसी व्यक्ति का पेटेंट है, कॉपीराइट है या ट्रेडमार्क है या ट्रेड सीक्रेट है, उस कॉन्टेक्स्ट में उस पर्सन की रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन उसमें ये भी प्रोविज़न है कि अगर डब्ल्यूटीओ इस तरह के वेवर कर देता, छूट दे देता, तब इसमें पर्टिकुलर टाइम के लिए उसको कुछ छूट मिलेगी और कंपनी जो है मैन्युफैक्चर कर सकती है बड़े लेवल पर वैक्सीन को लेकर या इनके जो पेटेंट राइट्स हैं वो सारे, इसको लेकर काफ़ी डिबेट है। और इवन यूएसए ने तो थोड़ा बहुत सपोर्ट भी किया, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज़ ने, जैसे यूरोपियन कंट्रीज इस चीज़ को लेकर एग्री नहीं है और प्रॉपर एग्रीमेंट ना होने की वजह से इसमें छूट भी नहीं मिली है, राइट। इनके अलावा इसमें अगर आप देखेंगे सब्सिडीज़ को लेकर डिस्टर्बेंस है और इवन मरीन रिसोर्सेज के एक्सप्लोरेशन को लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट हो रहा है। जैसे चाइना दुनिया का सबसे बड़ा फिश कैचर है और एक्सपोर्ट करता है फिशेज को, लेकिन अभी कोई इस तरह के एग्रीमेंट की रिक्वायरमेंट है जो बैलेंस करे। एक तो ओशन कंजर्वेशन को रिजर्व, जो कंजर्विंग ओशन उसको रिसोर्स को रिजर्व एक तरीके से प्रोटेक्ट करने को लेकर और लोगों की जो लाइवलीहुड है उनको भी सेव करने को लेकर, इसके लिए इफेक्टिव स्पेशल डिफरेंशिएशन ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है जो एडिक्वेट पॉलिसी मेजर को स्पेस दे। इसके अलावा लास्ट में बताया गया कि एक और जो बड़ा कंसर्न है डब्ल्यू टी ओ को जो एग्जिस्टेंस को चैलेंज कर रहा है, कई सारे मल्टीलेटरल या प्लूरिलेटरल ऑर्गेनाइजेशन आपको देखने को मिलेंगे, जैसे सी पी टी पी पी के बारे में बात करिए, comprehensive and progressive agreement for trans Pacific partnership, जो कि अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में इसलिए भी आ गया क्योंकि चाइना ने इसकी मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया। ग्यारह कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, पहले टी पी पी होता था जब यू एस ए इसमें होता तब बारह कंट्री होती थी, लेकिन यू एस ए ने विड्रॉ कर लिया, फिर ग्यारह कंट्री का एक ऑर्गेनाइजेशन बना। इसको लेकर चाइना ने बोला कि मेंबरशिप दीजिए, उसके जस्ट बाद ताइवान ने बोला, और फिर आप देख सकते हैं दोनों के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो हम लगातार देख रहे हैं। इनके अलावा रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के बारे में बात करेगी कि जैसे रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि नया इसका अल्टरनेट की तरह उभर कर आ रहा है। रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप वही ऑर्गेनाइजेशन जिसकी मेंबरशिप भारत ने छोड़ दी है, या भारत इसका मेंबर नहीं है। टोटल पंद्रह कंट्री होगी, दस कंट्री तो आसियान की और पांच कंट्री में ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया, जापान और चाइना, राइट, ये इसको ध्यान रखेंगे। इनके अलावा जब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब यूएस की विजिट पर गए थे तब भारत ने बोला था कि रूल बेस्ड ग्लोबल ऑर्डर होना चाहिए, इंस्टीट्यूशनल मल्टीलेटरल, मल्टीलेटरलिज्म को लेकर रिफॉर्म होना चाहिए, इकोनॉमिक नेशनलिज्म को लेकर अगर आप देखेंगे ये आइडियल एंटीडोट कैसे होगी कि पूरी दुनिया जो international rule based global order हो, इंस्टीट्यूशनल मल्टीलेटरलिज्म के अंदर रिफॉर्म हो, और भारत क्योंकि इंपॉर्टेंट पार्टनर है इस पूरे पर्सपेक्टिव में, तो अगर इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में रिफॉर्म किया जाए तो इस ऑर्गेनाइजेशन को सेव कर सकते हैं, या इसमें एग्जिस्ट जो एक तरीके से एक लगता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन ख़त्म ना हो जाए, इस तरह की चीज़ों से बचा जा सकता है अगर हम प्रॉपर इसमें रिफॉर्म को लेकर काम करेंगे तो। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट पर। पेज नंबर एट पर एक न्यूज़ जो है वो एक तो न्यूज़ इंपॉर्टेंट, उसके बारे में थोड़ा देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बताया गया गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट से एक तरीके से पूछा है, सुप्रीम कोर्ट से कहा कि आप बताइए कैसे हम लोग कोटा नॉर्म सेट कर सकते हैं प्रमोशन के अंदर। और इस चीज़ को लेकर एक डिबेट होती है हमेशा से कि क्या प्रमोशन में रिजर्वेशन दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए। इस चीज़ को लेकर ये बहुत ही सेंसिटिव सा मामला है। इसी चीज़ को लेकर गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में एक अपील की कि ये बहुत डिफ़िकल्ट है कि S C and S T communities जो है उनका हायर पोस्ट में एक तरीके से जैसे क्या होता है कि सिलेक्शन तो हो जाता है रिजर्वेशन की बेसिस पर, मान लीजिए रिजर्वेशन का बेनिफिट मिल गया कि आप सिविल सर्विस के अंदर सेलेक्ट हो गए, लेकिन प्रमोशन में जो बेनिफिट है रिजर्वेशन का, क्या वो मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, इसको लेकर डिबेट है। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि एस सी, एस टी और ओ बी सी कम्युनिटीज़ की जो रिप्रेजेंटेशन है वो हायर लेवल पर कम है, राइट। तो उसको एक तरीके से बैलेंस करने के लिए सरकार प्लानिंग कर रही है कि आने वाले टाइम में प्रमोशन में रिजर्वेशन को प्रमोट करें, और इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट से एक डायरेक्शन पूछी गई है कि आप बताइए कैसे हम लोग इसको काम कर सकते हैं, कैसे इस लोग इस चीज़ को, आ, हम रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। इसके अलावा इंडिया और यूएस के बीच में बातचीत हुई है और डिप्टी सेक्रेटरी जो है यूएस की वो भारत के अंदर आई हुई है और, अ, भारत ने अभी जो वैक्सीन एक्सपोर्ट को रिजम्पशन किया उसको लेकर भारत की तारीफ भी की है। तो अफगानिस्तान को लेकर भारत और अमेरिका लगातार कोऑर्डिनेशन से काम कर रहे हैं। इस चीज़ को लेकर यूएस की डिप्टी सेक्रेटरी जो है वो इंडिया के अंदर आई, इन्होंने एनएसए से लेकर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और हर्षवर्धन श्रृंगला जो कि फॉरेन सेक्रेटरी, इनसे बातचीत करी। ये अभी अभी आप देखेंगे फॉरेन सेक्रेटरी साहब श्रीलंका की विजिट से आए, कई सारे इंपॉर्टेंट, अ, लोगों से इन्होंने बात की और इनकी विजिट इसलिए भी इम्पोर्टेंट थी कि जब देश का foreign secretary, president, prime minister और उनके बहुत सारे मिनिस्टर से मिलता है तो उसका एक अलग इंपॉर्टेंस होता है, right. S four hundred defence system को लेकर जो हमने फ्रंट पेज में देखा था कि यूएस के कंसर्न है, यूएस, अ, लेकिन ये भी बोलता है कि एक सॉल्यूशन हो सकता है। इसके अलावा टू प्लस टू डायलॉग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टू प्लस टू डायलॉग का मतलब क्या है कि DEFENCE और फॉरेन मिनिस्टर के बीच में, यानी भारत के DEFENCE और फॉरेन मिनिस्टर और यूएस के DEFENCE एंड फॉरेन मिनिस्टर के बीच में डिस्कशन करना। ट्रेड को लेकर जो है वो डिस्कशन किया गया। इसके अलावा अगर, अ, देखेंगे तो S four hundred missile system के बारे में बताया कि टर्की पर वो इम्पोज कर चुके हैं इस तरह के सैंक्शन, भारत पर भी इस तरह के सैंक्शन जो है प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। इनके अलावा इसमें इस तरह की भी डिबेट होती क्या यूएसए जो है भारत में, उज्बेकिस्तान में या पाकिस्तान में कहीं मिलिट्री बेस को जो है वो एस्टेब्लिशमेंट कर सकता है कि नहीं कर सकता, वो सारी चीज़ें। 2022 तक बड़ी संख्या में मैन्युफैक्चर करेंगे, one billion dollar Johnson Johnson American vaccine जो है भारत जो है प्रिपेयर करेगा, मैन्युफैक्चर करेगा। और ये भारत ने अभी जो प्लेज किया कि क्वाड वैक्सीन पार्टनरशिप के अंडर बड़ी संख्या में क्वाड कंट्रीज दुनिया भर को वैक्सीन सप्लाई करेंगे, इसी के अंडर एक इंपॉर्टेंट कमिटमेंट है। और इस इन वैक्सीन में से बड़ी संख्या में एक बिलियन के आसपास जो है वो भारत डेवलप करेगा, ये इसके अंदर मेंशन किया गया। इसके बाद page number nine is all about political, तो ये पॉलिटिक्स की न्यूज़ है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर टेन पे। पेज नंबर टेन पे दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। पहला अगर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट लगातार, अ, एक टॉपिक को लेकर हाईलाइटेड कर रही है, वो है फायर क्रैकर्स को लेकर। फायर क्रैकर्स ये टॉपिक बहुत ज़्यादा हाईलाइट इसलिए क्योंकि फायर क्रैकर्स के अंदर जो केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं और 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया था कि फायर क्रैकर्स की वजह से बड़ी संख्या में एयर पोल्यूशन होता है, एयर पोल्यूट होते हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में जो केमिकल यूज़ किए जाते हैं इनको रोका जाना चाहिए। इसमें एक बड़ा केमिकल है जो बेरियम। बेरियम का बेसिकली क्या पर्पज़ होता है फायर क्रैकर्स में, जो ग्रीन कलर की आप लाइट देख रहे हैं ये बेरियम की वजह से होती है। इस तरह के केमिकल को टॉक्सिक केमिकल बोला गया। मैन्युफैक्चरर से जब पूछा गया कि भाई आप बताइए कि आपके गोदाम में इतनी बड़ी क्वांटिटी क्यों है, तो उन्होंने बताया कि इसका जो है फायर क्रैकर्स के लिए यूज़ नहीं किया जा रहा। तो इसी चीज़ को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि भाई अगर आप फायर क्रैकर नहीं बना रहे, पटाखे इससे नहीं बना रहे हैं, तब आपने गोदाम में इतनी बड़ी अमाउंट जो है वो क्यों रखी गई है बेरियम को लेकर। इसके अलावा बेरियम के अलावा दूसरे केमिकल भी इसमें यूज़ किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में बैन कर दिया था केमिकल्स इस तरह के और बेरियम और दूसरे केमिकल के, खासकर फायर क्रैकर में, और एक अल्टरनेट प्रोवाइड किया था ग्रीन के क्रैकर्स को लेकर। जब एक पिटीशन डाली गई थी जो मैन्युफैक्चरर कंपनीज है जो फायर क्रैकर बनाती कि अगर हम इसको कंप्लीट बंद कर देंगे तो बड़ी संख्या में लोगों की जो है रोज़गार चले जाएंगे। तो उस कॉन्टेक्स्ट में लाइफ और लाइवलीहुड के बीच में बैलेंस क्रिएट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि कम केमिकल वाले या बोल सकते ग्रीन क्रैकर जो जिसकी वजह से कम जो है एयर पोल्यूशन हो या कम से कम एमिशन हो, उसको लोग आप यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं। इसके जस्ट राइट हैंड साइड एक information, this is very important for UPSC perspective. और एयर क्वालिटी को लेकर जब बात हो रही है तो उसी कॉन्टेक्स्ट में यूपी यानी उत्तर प्रदेश ने टॉप स्थान हासिल किया है। खराब प्रदर्शन है ये कहूँगा कि पर्टिकुलर मैटर को 2.5 जो पर्टिकुलर मैटर होते हैं ये धूल के बिल्कुल बारीक कण जिसको बोल सकते हैं, एमिशन करने में यूपी सबसे ऊपर है। अगर आप कंपेयर करेंगे अलग अलग सोर्सेज के थ्रू, जितने भी सोर्सेज हैं अलग अलग कंपनी से अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से जो सोर्सेज हैं उनके अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान हासिल किया खराब परफॉर्मेंस में, फिर महाराष्ट्र, एमपी, उड़ीसा, राजस्थान, वेस्ट बंगाल ये रैंकिंग करी गई है। Recently council on energy environment and water जो कि रिसर्च बॉडी है वो उन्होंने ये बोला कि एयर पोल्यूशन को और जो छोटे छोटे धूल के कण को ट्रैक करने को लेकर डिस्कशन हुआ। और यहाँ पर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर ऐसा क्यों है, यहाँ पर रीज़न बताया गया कि बड़ी संख्या में अभी भी हाउस होल्ड में, घरों में एक तरीके से लोग जो है वो लकड़ी के ऊपर डिपेंड है, यानी खाना बना बनाने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं। गैस सिलेंडर अवेलेबल नहीं है प्रॉपर अभी भी हाउसेज के अंदर, या क्योंकि गैस सिलेंडर में अगर आप देखें, यहाँ पर भी आप देखेंगे एलपीजी के प्राइस पंद्रह रुपये पर सिलेंडर पड़ते हैं। अगर हर महीने दो महीने में प्राइसेज इंक्रीज होंगे तो अनअफोर्डेबल हो जाएगा। सिलेंडर का कनेक्शन देना अलग इशू है, बट उसको एक है ना रिफिलिंग करना ये बड़ा इशू है, उसको लेकर कंसिडरेशन किया जाना चाहिए। अलग-अलग डेटा बताया गया, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन ने डेटा कलेक्ट किया, इसी चीज़ को लेकर बोला गया। कॉमन पॉल्यूटेंट के बारे में बताया गया कि ये कॉमन पॉल्यूटेंट जैसे पी एम टू पॉइंट फाइव है, पी एम टेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है या कार्बन मोनोऑक्साइड है, अमोनिया है या एन एम वी ओ सी यानी non methane volatile, volatile organic है। इनके अलावा ये भी बताया गया कि अलग-अलग ये जो बेसिकली आप देखेंगे वेरिएशन देखने को मिलेंगे, इसको लेकर एक कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेंट्री बेसलाइन एमिशन की रिक्वायरमेंट है। भारत ने national clean air programme campaign launch किया था जिसका एम था 122 सिटीज़ को जो कि सबसे ख़राब प्रदर्शन कर, कर रही है 2024 तक उनमें पोल्यूशन को रिड्यूस करना, और इसका टारगेट था 20 से 30% तक रिडक्शन करना, खासकर पर्टिकुलेट कंसंट्रेशन के अंदर 2024 तक, राइट। इसमें एस्टिमेशन किया गया था कि जो रिडक्शन होगा ये अलग-अलग सेक्टर के अंदर होगा, और एस्टिमेट किया जाता है कि ये रिडक्शन जो है तभी पॉसिबल है जब देश के हर शहर में जो खासकर पोल्यूटेंट सिटीज़ है उन पर इसको लेकर पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंटेशन किया जा सके या उसको लेकर काम किया जा सके, ठीक। पेज नंबर अगर हम बात करें ग्यारह पर जो बिजनेस सेक्शन का पेज है, इसमें एक ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, वो ये Asian nation ask to issue trade barrier, यानी एक तरीके से जो ट्रेड बैरियर उसमें रियायत दीजिए, रिलैक्सेशन करिए, ये एक तरीके से रिक्वेस्ट करिए United Nation E S C A P यानी United Nation Economic and Social Commission for Asia and the Pacific और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ये कहा है कि भाई बैरियर जो है ट्रेड को लेकर, trade barrier in the sense क्या होता है कि एक हम इंपोर्ट हो रहा है, जैसे चाइना से इंडिया में कोई चीज़ इंपोर्ट हो रही है, हम उस पर बैन एक तरीके से बहुत ज़्यादा टैरिफ लगा दें, इसको बोलते हैं प्रोटेक्शनिज्म वाली पॉलिसी, संरक्षणवादी नीति हो जाएगी, और उसकी वजह से जो एक तो ट्रेड बैरियर होगा और उसमें एक तरीके से ट्रेड बहुत कॉस्टली हो जाएगा और वो भारत में नहीं आ पाएगा, ये बड़ा एक सवाल है। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि डिजिटल प्रोसेस को जो है हम लोग और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, उसको लेकर काम कर सकते हैं। ट्रेड बैरियर को, नॉन टैरिफ बैरियर उनको कम करिए, रिस्ट्रिक्शंस को कम करिए, और कहीं पर भी दुनिया में प्रोटेक्शनिस्ट जो पॉलिसीज़ होती है या संरक्षणवादी नीति होती है वो कामयाब नहीं होती ग्लोबल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से, राइट। डिजिटल एक तरीके से पेमेंट को प्रमोट करना, पेपरलेस ट्रेड प्रोसीजर को प्रमोट करना, ये इंपॉर्टेंट है। जब सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुई थी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान, अगर हम डिजिटलाइजेशन का यूज़ करते हैं तो थर्टी परसेंट ज़्यादा ट्रेड आपको देखने को मिलेगा, उसकी कॉस्ट जो है वो कम हो सकती है। ये चीज़ें इसके अंदर मेंशन करी गई है। इसके अलावा यहाँ पर मेंशन किया गया कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के अंदर ऑयल पाम को लेकर 1750 करोड़ ये इन्वेस्टमेंट करेगी, ये इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। एक कंपनी है थ्री एफ करके, राइट, और ये इन्वेस्टमेंट करें। ऑयल पाम को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ है।
और भारत ने दो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और अंडमान और निकोबार के अंदर इसको लेकर एक मिशन लॉन्च किया है, जिसमें बड़ी संख्या में ऑयल पाम एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जाएगा और जो डिपेंडेंसी है भारत की इस तेल को लेकर, आयात को लेकर, उसको कम किया जाएगा। ये एक मेन पर्पज़ इसमें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में खासकर जो प्लांटेशन की जाएगी, जिसमें असम और अरुणाचल प्रदेश जो है वो लीड करेंगे। इसके बाद लास्ट पेज जो है वो है World Affairs, या जिसमें कहेंगे दुनिया भर में इस टाइम पे क्या चीज़ें चल रही है उसके बारे में ये आर्टिकल डिस्कस करता है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो World Affairs में दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम डेली बेसिस पर पढ़ रहे हैं कि चाइना और ताइवान के बीच में जो टेंशन है ये बोली जा रही है कि 40 साल में सबसे प-, सबसे ज़्यादा बार देखने को मिल रही है इस बार। तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे कि क्या ये बेसिकली न्यूज़ है। क्राइसिस इन द स्टेट करके दिया गया। ये क्राइसिस इन द स्टेट का मतलब है जो ताइवान स्टेट, चाइना और ताइवान के जस्ट जो बीच में है उसको बोलेंगे ताइवान स्ट्रेट, राइट। और ये जो लाइन दिख रही है बे-, बेसिकली इन दोनों के एयर DEFENCE जोन की एक मे-, अ, आप बोल सकते हैं मध्य बिंदु आप बोलेंगे। यहाँ पर बड़ी संख्या में क्या कर रहा है चाइना, जेट्स भेज रहा है इस पर्टिकुलर आइलैंड, अ, इंडिपेंडेंट कंट्री के अंदर, या अपने आप को जो इंडिपेंडेंट बोलता है, चाइना बोलता है कि हमारा पार्ट है, बड़ी संख्या में। और इस तरीके का जो मिलिट्री, अ, लेवल पर जो एक तरीके से इन्होंने जेट भेजा जा रहा है, पूरी दुनिया को लगता है कि हो सकता है कि आने वाले कुछ साल में चाइना इस आइलैंड को जो है कैप्चर कर ले। ताइवान का जो एयर DEFENCE आइडेंटिफिकेशन जोन है ये बेसिकली एरिया कवर करता है, ये वाला एरिया यहाँ तक का एरिया कवर करता है, लेकिन यहाँ पर बड़ी संख्या में चाइनीज़ मेनलैंड से जेट्स भेजे जा रहे हैं और ये इनके एयर DEFENCE जोन जो है उसको ब्रेक कर रहे हैं, उसको ब्रीच कर रहे हैं। इसी चीज़ को लेकर यूनाइटेड स्टेट ने बोला कि जो लेटेस्ट एक्शन है चाइना के, ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बिंग है और डिस्टेबलाइज और रिस्क, रिस्की करने जैसी चीज़ें हैं। इसके अलावा, अ, चाइना ने रिस्पॉन्ड किया कि चाइना जो वेपन सेल कर रहा है ताइवान को और इस पर्टिकुलर, अ, नेविगेशन को लेकर जो डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है ये प्रोएक्टिव है। यानी यहाँ से कई बार आपने देखा होगा यूएस के पूरी दुनिया भर के जो कंट्रीज उनके, अ, शिप्स क्रॉस करते हैं, इस चीज़ को लेकर चाइना बहुत ज़्यादा नाराज़ होता है। रिसेंट में एक और इश्यू हुआ है, हमने पढ़ा था कि सी पी टी पी पी को लेकर ज्वाइनिंग को लेकर दोनों के बीच में डिबेट है। चाइना ने एप्लीकेशन दे दिया कि भाई हम ज्वाइन करना चाहते हैं, उसके जस्ट बाद चाइना ने, ताली-, ताइवान ने भी एप्लीकेशन दी कि हम भी इसको ज्वाइन करना चाहते हैं। चाइना ने इस चीज़ को क्रिटिसिज्म किया कि भाई आप तो कंट्री नहीं है, आपको कैसे मेंबरशिप मिलेगी। दूसरा, चाइना का जब नेशनल डे था तो ताइवान में बड़ी संख्या में प्रोटेस्ट हुए और ये प्रोटेस्ट नेचुरल है, ऐसा नहीं कि पहली बार हुए। होंग, फ्री हांगकांग, फ्री तिब्बत, इस तरह के जो कैंपेन उसमें यूज़ किए गए। इसके अलावा ये सारी चीज़ों के बीच में 17 शिप्स जो 6 नेवीज़ की होंगी, यूएस, ब्रिटेन, जापान, नीदरलैंड, कनाडा और, अ, न्यूजीलैंड की, ये बेसिकली जापान के पास एक, अ, जॉइंट एक्सरसाइज करेंगी। इन सब के अलावा इनके बीच में डिवीजन ऐसा नहीं कि अभी 2021 में अक्टूबर में या सितंबर में देखने को मिल रहा है। 1940 में जब, अ, सेकेंड वॉर शुरू हुआ, वर्ल्ड वॉर, उसके जस्ट बाद से ही ये सारी चीज़ें शुरू होती है। आइलैंड अपने आप को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बोलता है, अपनी इसका खुद का कॉन्स्टिट्यूशन है, इलेक्टेड लीडर है और 3 लाख के ट्रूप्स भी है। लेकिन बहुत ही कम कंट्रीज ने इसको रिकॉग्नाइज किया। उसके पीछे भी रीज़न ये है चाइना की वन नेशन पॉलिसी। अगर कोई कंट्री इसको रिकॉग्नाइज करती है तो इसका मतलब होगा कि वो चाइना का जो मेन लैंड है उससे, अ, अपने आप को कट कर रहा है, यानी चाइना से बायलैटरल रिलेशन जो है उसके न के बराबर हो गए या ख़त्म हो जाएंगे अगर वो ताइवान के साथ रिलेशन बनेगा एज पर चाइनीज़ पॉलिसी। इसके बाद यूएई क्लेम कर रहा है कि उसने कोविड क्राइसिस को ओवरकम कर लिया, उसकी इकोनॉमी जो है वो रिकवर कर रही है और बहुत ही कम केसेस देखने को मिलते हैं। इस महीने उन्हें वहाँ पर केवल 200 केस देखने को मिले। इसके जस्ट एक नीचे वो एक और न्यूज़ है, आसियान की मीटिंग होने वाली है। आसियान की मीटिंग में हो सकता है कि इस बार म्यांमार के जो जनता चीफ है यानी जो मिलिट्री के हेड है उनको ना बुलाया जाए। म्यांमार में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट चुनी गई थी, लेकिन उसको जो है, आ, डिटेन किया गया, लीडर्स को, हेड ऑफ द स्टेट्स को डिटेन किया गया, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर को डिटेन किया गया और उन सब के बाद हम देख रहे हैं कि यहाँ पर मिलिट्री ने पावर को कैप्चर किया, जिसको लेकर बड़ी संख्या में लोग प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। तो आसियान ने बोला कि प्रोग्रेस नहीं हुई है, तो हो सकता है कि आसियान की जो समिट होगी इस बार उसमें म्यांमार के जनता चीफ या मिलिट्री चीफ को बुलाया ही ना जाए। इसके बाद अगर आप इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, भारत के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को के साथ बाउंड्री शेयर करेगा म्यांमार, और यहाँ पर लगातार जो है वो इश्यूज है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। भारत में भी कंसर्न है क्योंकि ये जो लोग हैं वो भारत की बाउंड्री में एंटर कर जाते हैं, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश से बाउंड्री शेयर करेगा। और इस कॉन्टेक्स्ट में रिफ्यूजीज़ को लेकर, क्योंकि भारत ने अभी भी जितनी भी रिफ्यूजीज़ ट्रीटीज़ है इंटरनेशनल, अ, पर्सपेक्टिव में उनको साइन नहीं किया है, इसलिए भारत को फोर्सफुली जो है वो बाध्य नहीं किया जा सकता कि आपको ये चीज़ें फॉलो करनी है कि नहीं फॉलो करनी है। ठीक, तो ये था आज के The Hindu newspaper का एंड। थैंक यू ऑल, जय हिंद।